हालो एक बाद फिर से आप सब्सक्राइब का मेवाड ए नर्सिंग के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत अभिनंदन नमस्कार अधाप सच्रेटकाल सलाम मालेकम परदेकम एनेचम राजिस्तान जीनम इस्टाब नर्स समविदा की पॉस्ट अपने आ चुकी है और उसके अंदर अपना समसामिक करेंट अफेर्स का भी एक टॉपिक है जहां से आपको पांच नमबर के कम से कम कुष्टन पूचे जाएंगे कम से कम पांच नमबर तक के क्यास नमबर तो पके हो जाएंगा क्यों क्युकि देख ब्राइश ने ले से क California हो रहा है ने तो राजस्तान में दो गटनाने पने लो और परुटने ही और मुंकर मन्तरी स्रय और इश्रकर जिए गेलोट की तरफ से तो वो राजस्तान को बहुत बढ़ी सोगात मीं है और दो खुसकबरियां एक साथ मिली है तो उसी के उपर मैं पूरी डिटेल क्लास लेके आया हूँ पहला हमारे टोपिकों का वंदे भारत एक्सप्रेस दो ट्रेन यहां पर सोगात मिली है राजस्तान को एक तो मिली है अजमेर से लेके दिल्ली तक और फिर दूसरी मिली है जोदपूर से लेके एहमदाबाद के साबर मती तक तो वो दोनों ही ट्रेन का क्या है कब स्टार्ट हुई और कहां पे इसका उद्गटन हुआ किस परकार से हुआ उस सारी चीजे एक ट्रेन तो कल ही लोंच हुई थी जोदपूर वाली तो जोदपूर भगत की कोठी से लेके साबर मती एहमदाबाद तक जो ट्रेन का संचालन है वो सुचरूरूरूप से कल से हो गया था बहुत ही इंपोर्टेंट सेशन आज का रहने वाला है अपना तो पूरी क्लास अंत तक देखना बिल्कुल ना भूले पूरा वीडियो को पूरा देखे अंत तक देखे ताकि समझ में आ जाएक आपको और हर एक क्वेश्टन आपका क्लियर हो जाएगा और महंगाई रायत केम्प के बात करें तो वो 24 यहाँ पर अपरेल से सुरू हुआ था 30 जून तक लाश्ट था तो यह भी क्वेश्टन आपके बन सकता है महंगाई रायत केम्प से रिलेटेड तो यह भी आपको पढ़ना बिल्कुल मस्ट है इंपोर्टेंट है अपन क्लास को ओन करते हैं और क्या है इसके अंदर वो सारी चीज़े अपन वन बाई वन करके देखते हैं एक बार ताकि अपन को कुछ न कुछ दिमाग में जाएगा यह यहां पर एक आपके सामने इमेज पूट कर रखा है यह कल के जो आपका देनी के बासकर का जो पेपर आता है उसके अंदर यह इमेज था कि बहतर सुविदा सुपरफस्ट कनेक्टिविटी सुनिश्चित करती है नया बारत की प्रगती यह इसका स्लोगन था और यह जी ट्विटी वाला उसके अंतरगत यह योजना है और गाटी सक्ती पीम की जो योजना है उसके अंदर और आजादी का अमरित मौत्सव यह सारी चीजिए स्लोगन से रिलेटेड है और यह है आपकी भंदे भारतर ट्रेन का इमेज बिलकुल पूरी की पूरी होई जाज का इसके अंदर आपको जो सीट मिलेगी वह भी पूरी की पूरी 30 3060 डिग्री बदब रोटेड है पूरी की पूरी घूम सकती हो सीट एन एलेडी फीचर से आपके सभी के सामने और मलब पूरा का पूरा एलेडी मिलेगा आपको कौन सा श्टोप आ रहा है कौन सा के आई सब पूरी लीडी में सूचना मिलेगी और सेंसर वाले इसके अंदर गेट होंगे और टॉयलेट वगेरा सब नए फैसिलिटी वाले होंगे तो अपन बात करते हैं बंदे भरत एक्सप्रेस की तो सबसे अपने राजस्तान की अगर बात करें तो सबसे पहली सोगात का मिली थी और कब मिली थी वो अपन बात करेंगे यहां पर कब पहली सोगात मिली थी राजस्तान को 12 अप्रेल बारा अप्रेल 2023 को राजस्तान के अंदर वंदे भरत की पहली सोगात मिली थी ये भी प्रदान मंतरी श्री नरंदर जी मोदी ने भी ही फलब किया था और 12 अप्रेल को य कर रूद्य को के अपने पर श हो सब्सक्राइब का AF आपने स्वक्रेश अपने राजस्तान के अंदर अज्मेर दिल्ली और वह चैक din वंदे भारत एक्सप्रेस अजमेर दिल्ली याद रखना अजमेर दिल्ली पूंच सकते हैं एक्जाम में अब जो अब देखो ये क्लास जो कोई भी देख रहा है आरस की तैयारी कर रहा हो जिसके राजस्तान का जिके है करेंट अपेर्स है वह सब के लिए बेनिफीशिल क्ला सुरू हुआ था तेरह अप्रेल को यह ट्रेन अपने रूट पर वापिस चलने लगए थी दोड़ने लगए थी तेरह अप्रेल को अजमेर से दिल्ली बंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेंड है उसकी कहानी यह हुई एंड अब आते हैं अपन कल की बात करते हैं कि कल क्या सब्सक्राइब नहीं करेंट अफेर से बिलकुल और आने वाले एक्जाम में कॉम्पेटिटिव एक्जाम को कुष्टन बन सकता है यह समझे प्रेडिक्ट हो रहा है और यह कुष्टन बनेगा साथ जुलाई यह समझे नहीं के जब सकता है गोरकपूर लखनउ गोरकपूर से लखनउ के तरप जो रवनना ओगी और गोरकपूर का अंदर ही जो यूपी के रज्यपाल है श्रीमती आनन्दी पटेल आनन्दी पटेल वो और उसके मुख्य मंत्री यूपी के कौन है सभी को पता है योगी अदितनात जी और ये दोनों और एक रेल मंत्री स्री अश्विनी वैशनौ इन्होंने मिलके ये कल इस गोरकपूर लखनौ वंदे भारत एक्सप्रेस का उद्गाटन तीन बजे किया था और उस समय प्रदान मंत्री नरंदर जी मोदी भी थे वो भी गोरकपूर में ही थे और वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जोदपूर से भी संचालन हुआ था शुरू भगित की कोटी से उसका भी यहां पर उद्गाटन इनोंने किया था नरंदर जी मोदी ने वहां से जोदपूर से वीडियो कोन्फरेंसिंग के जरिये किया था ठीक है और जोदपूर एहमदाबाद साबरमती वंदे भारत एक्सपरेस दो ट्रेने कल लॉंच हुई थी कल इसका संचलन शुरू हुआ था कल से संचलन शुरू हुआ था दो क्योंसी थी पहली थी गोरकपूर लकनो वंदे बारत express ञाए आयोध्या और जोदपुर, एमदाबाद, चाबर मती एक्सप्रेस और ये साबर मती जोदपुर से पाली पाली से अबू रोड अबू रोड सा मेहसाना मेहसाना से लेकर ये वापिस एंदाबात सबरमति तक जाएगी और वापिस रेटर्न होगी है आने जाने का दोनों का है इस सिस्टम यह है फिर प्रदान मंत्री स्री निरंदर जी मोदी के द्वारा गोरकपुर जंक्षन रेलव स्थस्टम है उसका पुनर विकास करना मलब उसका रीडिर डव्लप्मेंट करना अच्छे से सरुका डव्लप्मेंट करना वह पी इन्होंने पहले 11 ती अजमेर तक 11 ती अजमेर वली हुई थी उस समय 11 ती लेकिन यह 12 गोर्गपुर वाली और 13 जोदपुर वाली तेरा ट्रेनों का संचलन राजस्तान में हो चुका है तेरवी जगह पर यह इतना संचलन हुआ है अब आया समझ में सभी को यह था अपना आज का करेंट अपेर और अब आता है एक और करेंट अपेर से अपना राजस्तान से रिलेटेड है यह अब सभी के सामने जो आपका इमेज है वह यह आपका इमेज है साथ अपरेल का इमेज है यह बिल्कुल गोरगपूर लकनों वाया अयोद्या गोरगपूर लकनों वाया अयोद्या और जोद्पूर एम्दाबाद वाया साबर्मति यह चलेगी ट्रेंड साबर्मति तक यह ट्रेंड चलेगी और यहां पे आपको दिक कि रहा होगा लेकिन फिर भी मैं जूम करके बता दूंँ आपको कोई बात नहीं कुछ टेक्निकल एरहर की वज़े से नहीं हो अपा रहा है जूम लेकिन आपको मैं वैसी बता दूंँ कि पृणपूर के लिए इन्हों ने मलब गोस्ना की है कि पूरणी विकास होगा किकिन वंद्य विकास कि लिए उन renndraji इस ने यह काम इनों ने किया अच्छा किया है यह था वंद्य भारत का आज का हमारा टोपिक कि यह हुआ फिनिश और अब बढ़ते हैं अपन एक राजस्तान के अंदर 24 अपने से एक मलब चला ही जा रही है यह योजना महेंगाई राहत कैम्प किया उता है महेंगाई राहत कैम्प वह पर बढ़ते हैं अपन तो महेंगाई राहत कैम्प दोजार तेविस इस परकार से कैम्प लगाए जटा है जीसा दीकराए आखिविकरा आपको इमेज में और वहाँ पर सबका रजिस्ट्रेस्रिसं होता है उसके बाद में उसको हर वे केम्प के शुरूबाद 24 अपरेल को हुई थी 24 अपरेल 24 अपरेल को हुई थी और 30 जून तक ये केम्प लगाया गया है कब तक लगाया गया है 30 जून तक मतलब 7 दिन पहले तक 7-8 दिन पहले तक ही लगाया गया 30 जून देख लो तो इतना केम्प चला था ये मैं और जून पूरा दो मैंने और 6 दिन उधर किते हुए 60 और 66 जून दिन का केम्प कम से कम था ये ग्राम बंचायत के अंदर पूरे राजस्तान में 11265 केम्प लगाया थे किते केम्प लगाया थे 11265 केम्प राजस्तान के अंदर लगाया थे और घ्राम बंचायत में वह भी गाहों में और शहरी वार्ड में 7500 केम्प शहरी वार्डों में किते लगाया थे 7500 केम्प और सबका रजिस्ट्रेसिन इनों ने किया था कि इसके अंदर जो आपको राजस्तान के बहुत सारी वेकंसिय निकल गाली और राजस्तान जिके उन्होंने मस्ट रखा है और अगे रखा है पाज नमबर का पूछेंगे नर्सिंग के एक्जाम में पूछेंगे तो उनमें से यह question बन सकता है दोने वंदे भारत का और महंगाई राज केम का क्योंकि यह अभी current का रता है latest है यह आपके question बन सकता है तो पहला इन्होंने रखा था कि मुक्यमंत्री gas cylinder guarantee card योजना इन्होंने card बते थे और उसमें 10 योजनाओं का जिक्र किया था यह card जिसके भी पास होगा उनको इस दस योजनाओं का लाब मिलेगा तो वह दस योजनाओं कौन कुन ती पहली थी अपने पास में मुक्यमंत्री gas cylinder guarantee card योजना मतलब gas cylinder तो है guarantee भी है सब कुछ है पर है होगा क्या इसके अंदर आपका जो gas cylinder अभी तक 1140 रुपय का आता था किते रुपय का आता था 1140 रुपय का आता था वह अब किते रुपय का आएगा इस अगर आपने महेंगाई रायत केम्प में अपना registration करवाया है तो सिर्फ महज 500 रुपय में आएगा किते रुपय में एक गेस का cylinder महज 500 रुपय में आपको मिलेगा यह इसका motto था देन दोसरी अगर बात करें अपन तो मुक्यमंत्री निशुल को बिजली योजना क्रशी आप खेती के लिए आपको ऑद्धेटर में एक रुपया नहीं लगेगा फिर आपको कुछ नहीं लगेगा दोसरी थी मुझे मंत्री निशुल को बिजली योजना यह भी नेवाना लेकिन ए घरे लू के लिए घरे लू का कोई भी 100 यूनिट तक आपके चूट है 100 यूनिट आपके चूट है 100 यूनिट तक एक भी रुपया नहीं लगेगा फिर बाद में आप ज्यादा जिला होगे तो लगेगा मोट्य मंत्र निशुल्क अन्न पूर्णा फूड पेकेट योजना और कोई भी भुका न सोय इसके ल जोजना यह तो चली रही है तब सी चल रही है तो 2005 से और जम जब आया है तब से ही चल रही है और इंद्राकंदी सहरी रोजगार गारंटी योजना ये अब चलाया है इनोंने अभी इसी साल चलाया है दो जाल तेविश के अंदर और सामाजिक सुरक्षा पैंसन योजना पहले पैंसन किते मिलती थी सबी को पता है पता है सबी को नहीं पता है फिर भी मैं बता जिता हूं कि पहले जो पैंसन मिलती थी वो मिलती थी यहां पर 500 रुपे फिर साड़े 700 रुपे किये थे लेकिन वो सारी चीज़े यहां पर उन बीमा यौजना इन्होंने और क्या रखा है मुख्या मंत्री काम देटीनु भीमा यौजना भी इन्होंने रखा है मतलब पशुन पालं के लिए आपको चालीस जार रुपे का भीमा यौजना है दो पशुन अगर पालते हो तो आसी जार रुपे पिर हैं मुख्यमंत्रे चीरन जीवी स्वास्त भिमा योजना ये तो योजना कब्से ही चल रही है लेकिन ये भी इसके अंदर जोड़ दिया है और ये पच्छेसलाग तक का इलाज आपके फिरी होगा एक भी रूपया नहीं लगेगा ठिक है और दुर्गतना भिमा चीरन ज प्रतिमा बेरोजगारी पत्ता भी इनको देना है यह इसके अंदर था फ्री राशन यानि फूड पेकेड योजना और दो हजार यूनिट आपके किशानों के लिए और हर घर के लिए 100 यूनिट बिजली फ्री और 500 रुपे में गैस का सिलेंडर यह दस की दस योजनाए है और यह दस की दस योजनाए है आपके लिए बविश्य में कॉम्पिटिशन एग्जाम का कुश्टन बन सकता है तो यह क्लास आपको अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और उन सभी सभी बच्चों तक का मलब सभी बच्चों तक पहुचा नहीं है सभी बच्चे कौन हो सकते हैं तो किसी और कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयरी करें उन तक भी एक लास को जरूर पहुचा हो है इस क्लास का लिंक जरूर पहुचा है ताकि उन सभी को इन क्लासों का बेनिफिट मिल सके थैंक्स पूर वच्चिंग जय हिन जय बारत जय मे